इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि PAN card के लिए हमें ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पर इसका लेटेस्ट प्रोसेस देखने वाले हैं, जिसमें कि आप अपने PAN card पर अपनी मर्जी की जो Photo है, Signature अपलोड करके अपना जो PAN card है वो जल्दी से बना पाओगे, जिसमें कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट भेजने की ज़रूरत नहीं होगी। पूरी तरीके से पेपरलेस प्रोसेस होने वाला है। तो सबसे पहले तो आप सभी को मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने एनएसडीएल पैन की जो वेबसाइट है, आप इसी पे आ जाओगे, जहां पर हमें एप्लीकेंट टाइप के सेक्शन में आना है। हम नया PAN card बना रहे हैं, new PAN Indian citizen form number 49 A वाला जो ऑप्शन दिखाया गया है, इसका हमें सिलेक्शन करना है। कैटेगरी के सेक्शन में आकर के आप अपना खुद का PAN card बना रहे हो, इसके लिए इंडिविजुअल का जो ऑप्शन है इसको हमें सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आप सभी को एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन के सेक्शन में आना है। यहाँ पर टाइटल श्री श्रीमती कुमारी, जो भी आप नेम के आगे यूज करते हो चूज करना है। अब PAN card को बनाते समय कई सारे लोग नेम को फिल करते समय मिस्टेक कर देते हैं, क्योंकि नेम को यहाँ पर आपको अलग-अलग बॉक्सेस में कुछ डिफरेंट तरीके से इंटर करने के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर आप सभी को मैंने स्क्रीन पे दिखा रखा है कि आपका जो नेम है उसमें आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम, इसी के साथ में लास्ट नेम क्या होगा, इससे आप अंदाजा लगा सकते हो। अगर आपके नेम में मिडिल नेम नहीं है तो मिडिल नेम का जो सेक्शन है इसको आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपको कैलेंडर के ऑप्शन पे क्लिक करके सबसे पहले तो ईयर सेलेक्ट करना है, फिर मंथ चूज करना है और इसके बाद में जो भी डेट है सेलेक्ट करोगे और यहाँ पर अपनी जो ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है फिल करना है और इस पोर्टल की जो प्राइवेसी पॉलिसी है एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक कर देना है। जो कैप्चा कोड आपको दिखाया गया है, कैप्चा कोड जैसा है कैपिटल स्मॉल सिमिलर वैसे इंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आप सभी को एक टोकन नंबर प्रोवाइड किया जाता है, इसको आपको अपने पास में नोट करके सुरक्षित करके रख लेना है। कभी भी फॉर्म को फिल करते समय अगर आप सभी के सामने कोई एरर आ जाता है तो यहाँ पर आपको जो टोकन नंबर मिला है इसके जरिए आप दोबारा से उसी एप्लीकेशन को कंटिन्यू कर सकते हो। तो यहाँ पर हम continue with PAN application form इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। PAN card को आज की डेट में तीन तरीके से बनाया जा सकता है, जिसमें कि कई सारे लोग यहाँ पर जो ऑप्शन है सिलेक्शन गलत तरीके से कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनके PAN card पर उनकी जो Photo है Signature अपडेट होकर के नहीं आते हैं। तो यहाँ पर आपको सही तरीका बताऊंगा जिससे कि आपको आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर आपको जो सेकेंड ऑप्शन दिया गया है submit scanned images through e sign, तो हमें इसी ऑप्शन का सिलेक्शन करना है और यहाँ पर हमें फिजिकल PAN card की जरूरत है जो पोस्ट के माध्यम से आता है, यस करना है। और इसके बाद में आप सभी को अपने आधार कार्ड के जो लास्ट के डिजिट हैं 4, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। और अपना जो नेम है यहाँ पर जैसा कि आपके आधार कार्ड पर है सिमिलर कुछ इस तरीके से नेम को फिल करना है। इसके बाद में फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप देखोगे कि आपका जो नेम है वो रजिस्ट्रेशन पेज से ऑटोमेटिक सेम उसी तरीके से आ चुका है। बाकी यहाँ पर मेल फीमेल जो भी जेंडर है सेलेक्ट करोगे। रजिस्ट्रेशन नंबर मैंडेटरी नहीं है, ये हमारे पास है भी नहीं, इसको ऐसे ही स्किप छोड़ देना है। अब यहाँ पर पूछा जाता है कि क्या इससे पहले आपका जो नेम है कभी भी चेंज हुआ है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, नो के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। डिटेल ऑफ पेरेंट के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को पहले तो ये पूछा जाता है कि यहाँ पर आप अपना जो PAN card है उस पर मदर का नेम आप चाहते हो, अगर आप सिंगल पेरेंट हो तो आप यहाँ पर यस के ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने PAN card पर मदर का जो नेम है वो ऐड करा सकते हो। बाकी सारे लोगों के लिए ये ऑप्शन नहीं है, नो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर अपने फादर का जो नेम है, जैसे आपने अपना नेम इंटर किया है, first name, middle name, last name, कुछ इस तरीके से अलग अलग बॉक्सेस में इंटर करना है। मदर का जो नेम है हालांकि ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो इसे एंटर कर सकते हो, वैसे आप स्किप भी कर सकते हो। इसके बाद में पेज में आप नीचे की तरफ बढ़ोगे तो अब आप देखोगे कि यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप अपने PAN card पर क्या फादर का नेम प्रिंट चाहते हो या फिर मदर का नेम प्रिंट चाहते हो। तो यहाँ पर मैं फादर का ही चाहता हूँ, यहाँ पर मैंने सिलेक्शन किया है। जैसे ही नेक्स्ट की टैब पे क्लिक किया है तो हमारे सामने अगला जो पेज आता है वो है सोर्स ऑफ इनकम का, जहां पर आप देखोगे कि आप सभी को कई सारे मेथड दिखाए गए हैं, जैसे कि आप जॉब करते हो, सैलरी से आपकी इनकम है, या फिर आप बिजनेस करते हो, या फिर आप एक स्टूडेंट हो, आपके पास अभी कोई भी इनकम का सोर्स नहीं है। तो यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग सिलेक्शन करना है। इसके बाद में आप सभी से पूछा जाता है कि आप अपने PAN card पर कम्युनिकेशन का जो एड्रेस है वो क्या रखना चाहते हो। तो यहाँ पर रेसिडेंस का जो ऑप्शन है इसे ही हमें सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आप सभी को अपने घर का कंप्लीट जो एड्रेस है, सबसे पहले तो हाउस नंबर, बिल्डिंग का जो भी नेम है, इसी के साथ में रोड स्ट्रीट नेम, इसके बाद में सब डिस्ट्रिक्ट के सेक्शन में आना है, अपने तहसील का नेम यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर अपनी जो स्टेट है और अपने एरिया का जो पिन कोड है आपको फिल करना है। जिप कोड का जो ऑप्शन है वो ऑप्शनल है, इसको ब्लैंक छोड़ देना है। ऑफिस एड्रेस के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अगर आपने ऑफिस का एड्रेस ऊपर सिलेक्शन किया है तो आपको इंटर करने की जरूरत है, बाकी लोग इसे स्किप कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। अब एड्रेस के बाद में टेलीफोन नंबर, ईमेल आईडी के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अपने कंट्री का जो कोड है, जैसे कि मैं India से हूँ, सिलेक्शन करना है। एसटीडी कोड की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना है और अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है। कोई भी व्यक्ति है जो माइनर है जिसका PAN card अगर आप बना रहे हो, और यहाँ पर हम नो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, तो इस तरीके से अब आप देखोगे कि हमारे सामने एओ कोड, एरिया कोड को फिल करने का जो पेज है वो आ चुका है। तो यहाँ पर किसी किसी केस के अंदर आप सभी का जो एरिया कोड है, एओ कोड है, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर पॉपुलेट हो जाता है। लेकिन अगर आपको यहाँ पर अपनी जो डिटेल्स वो फेच नहीं होती, नहीं दिखाई देती हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे कि हम एक इंडियन सिटीजन है, यहाँ पर जो बॉक्स दिया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे, अपनी जो स्टेट है सेलेक्ट करेंगे, सिटी का जो नेम है यहाँ पर हमें चूज करना है। तो यहाँ पर हमने फेच के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो हमारे सामने आप देखोगे कि डिस्क्रिप्शन के सेक्शन में कई सारे एरिया कोड, एओ कोड की एक पूरी ही लिस्ट आ चुकी है, जहां पर एडिशनल डिस्क्रिप्शन के सेक्शन में आप देखोगे कि कौन सा आपका एरिया कोड, एओ कोड होगा, यहां पर आपको मेंशन किया गया है। यहां पर इस तरीके से आपको सिलेक्शन करना है, इसके बाद में आपको नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है। अब इसी के साथ में अगले पेज पर आप आते हो तो यहाँ पर ये जो PAN card आप बना रहे हो इसके लिए आपको कोई ना कोई एक दस्तावेज देने की जरूरत होगी। तो जैसे कि हमने यहाँ पर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी की टैब पे क्लिक किया है तो यहाँ पर अगर आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस है, इसी के साथ में आपका पासपोर्ट बना हुआ है, बाकी कई सारे एडिशनल डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर दिखाए गए हैं, तो मैंने यहाँ पर आधार सेलेक्ट कर दिया है। इसी के साथ में प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी तो आधार ही मेरे पास में है, तो इसमें भी हम एड्रेस में आधार सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद में proof of date of birth के सेक्शन में आप आओगे तो यहाँ पर अगर आपका बर्थ सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आप दे सकते हो। मेरे केस में ये भी आधार ही कार्ड मेरे पास है, सिर्फ तो यहाँ पर हम आधार सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में आप सभी को डिक्लेरेशन के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को हिमसेल्फ वाला जो ऑप्शन दिखाया गया है इसको चूज करना है। हम अपने शहर का जो नेम है यहाँ पर टाइप करेंगे और डेट पहले से फिल है। अब इसके बाद में आप सभी को अपलोड Photo एंड Signature की टैब पे आना है। यहाँ पर आप सभी को अपनी जो पासपोर्ट साइज की जो Photo है वो अपलोड करना है। तो कई सारे लोगों को दिक्कत आती है कि यहाँ पर Photo को जब अपलोड करते हैं तो Photo यहाँ पर अपलोड नहीं होती है, उन्हें एरर पेज देखने को मिलता है कि Photo उनकी साइज की नहीं है। तो इसके लिए आप सभी को क्या करना है, ब्राउजर अपना ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है sarkari DNA, जो पहली वेबसाइट आएगी sarkari D N A dot com. इसमें आप देखोगे कि नीचे की तरफ आपको दिखाया गया है PAN card photo Signature वाला जो ऑप्शन है कि Photo को आप चूज करोगे और Photo का जो डायमेंशन है आप यहाँ पर इंटर करोगे। इसके बाद में गेट Photo के टैब पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो Photo है जिस भी साइज की आप बनाना चाहते हो यहाँ पर आपकी जो Photo है वो जनरेट हो जाएगी। Photo करेक्शन होने के बाद में आप सभी को अब वो जो फाइल है यहाँ पर सेलेक्ट करना है, अपलोड की टैब पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर Signature को अपलोड करने की ज़रूरत होगी, उसको भी हम यहाँ पर चूज करेंगे और अपलोड की टैब पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि दोनों चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में जो भी आपने डॉक्यूमेंट सिलेक्शन किए हैं, जैसे कि मैंने आधार ही सेलेक्ट किया था तो मुझे केवल एक फाइल चूज करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने मल्टीपल डॉक्यूमेंट अलग-अलग सेलेक्ट किए हैं, बर्थ प्रूफ अलग आपने दिया है, एड्रेस और इसी के साथ में आइडेंटिटी प्रूफ आपने अलग-अलग सेलेक्ट किया है, तो उसके लिए आपको तीन डॉक्यूमेंट चूज करने की ज़रूरत होगी। ऐड डॉक्यूमेंट के टैब पे क्लिक करोगे तो एक अदर डॉक्यूमेंट ऐड करने का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। यहाँ पर जो पीडीएफ फाइल है वो अपलोड करने की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर हम आधार जैसे कि देने वाले हैं, आधार को हम इस तरीके से चूज करेंगे। तो ध्यान रखना है ई आधार यहाँ पर आपको अपलोड नहीं करना है। अगर आप ई आधार अपलोड भी कर रहे हो तो उसको सबसे पहले तो आप सभी को पासवर्ड जो प्रोटेक्टेड है उसको रिमूव करना है, तो वो भी आप हमारी वेबसाइट से कर सकते हो। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप हमारे सामने जो भी हमने फॉर्म के अंदर इंफॉर्मेशन दर्ज की है वो एक समरी पेज आ जाता है, जिसमें कि सबसे पहले आधार नंबर फर्स्ट 8 डिजिट वो हमें यहाँ पर इंटर करना है। और इस पेज में हमें कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ आना है। सारी डिटेल्स को एक बार आपको अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है। कोई भी अगर करेक्शन है, कोई गलती से आपने गलत इंफॉर्मेशन ऐड कर दी है तो एडिट का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो करेक्ट कर सकते हो। बाकी अगर सारी ही चीज़ें सही लगती हैं तो आपको यहाँ पर प्रोसीड की टैब पे क्लिक करना है। तो आप सभी के सामने एक पेमेंट गेटवे आ जाएगा जो कि आप पेटीएम या फिर बिलडेस्क के माध्यम से कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे कि हमने पेटीएम के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन हंड्रेड सेवन रुपीज़ आपको पेमेंट करना है। I agree करना है, प्रोसीड पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इतना करते ही पेज ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होता है। आप सभी के सामने पेमेंट करने के कई सारे मेथड आ जाते हैं। आप डेबिट कार्ड, इसी के साथ में क्रेडिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। अब जैसे कि हम डेबिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं, कार्ड नंबर एंटर करना है, एक्सपायरी इंटर करना है, सीवीवी, तो यहाँ पर हम पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमारे पास में बैंक की तरफ से एक ओटीपी आता है, जो कि ओटीपी यहाँ पर हमें एंटर कर देना है।
और पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। हम रिडायरेक्ट हो जाते हैं और एनएसडीएल की वेबसाइट पर दोबारा से आ जाते हैं, जहां पर हमारा जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो आप देखोगे कि इसके अंदर आप सभी को मेंशन दिख जाता है। कंटिन्यू का जो ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने आधार ऑथेंटिकेशन का जो पेज है वो आ जाता है, जहां पर आप नीचे की तरफ आओगे तो यहां पर आप देखोगे कि आधार के थ्रू अब हमें ऑथेंटिकेशन करने की ज़रूरत है, जिसमें कि टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर ऑथेंटिकेट के टैब पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओटीपी ऑथेंटिकेशन का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारे आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक वेरिफिकेशन के लिए ओटीपी आएगा, वो ओटीपी हम यहाँ पर फिल करेंगे। देन यहाँ पर हम सबमिट की टैब पे क्लिक करेंगे और अब आप देखोगे कि हमारे सामने ई साइन करने का जो पेज है वो आ चुका है। तो जैसे हमने क्लिक किया है तो प्रोटीन करके जो एनएसडीएल की वेबसाइट है ई साइन करने के लिए आप उसी पर आ जाते हो, जहां पर आई हेयर बाय अथराइज के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपना जो बारह डिजिट का आधार नंबर है वो इंटर करना है और यहाँ पर सेंड ओटीपी की टैब पे क्लिक करना है। हमारे आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है अगेन उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर फिल करना है और वेरीफाई ओटीपी की टैब पे क्लिक कर देना है। यानी कि ऑथेंटिकेशन ये करने के बाद में आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाती है। आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का पासवर्ड को इंटर करने का जो पेज है वो आ जाता है। आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वही यहाँ पर इंटर करना है, यानी कि डेट ऑफ बर्थ को इंटर करते समय उसमें कोई भी सिंबल्स का यूज नहीं करना है और फिल करने के बाद में आपको ओके की टैब पे क्लिक करना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि अब आप सभी के सामने एक पीडीएफ फॉर्म आ चुका है, जिसमें कि आपने जो सिग्नेचर किए हैं, आपने जो photo अपलोड की है वो आप देखोगे कि इसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट अटैच किए हैं वो भी यहाँ पर दिखाए गए हैं। अब यहाँ पर ये जो पीडीएफ फॉर्म आपको जनरेट होकर के मिला है इसको आपको कहीं पर भी सेंड करने की ज़रूरत नहीं है। पहले क्या होता था, ये जो फॉर्म है वो भेजने की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन अभी आप देखोगे कि इसमें आप सभी का जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है वो मेंशन किया गया है और यहाँ पर ये जो फॉर्म है आप अपने पास में सुरक्षित करके रख सकते हो। तो यानी कि इस डॉक्यूमेंट को आपको कहीं पर भी भेजने की ज़रूरत नहीं है। आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली दर्ज हो चुकी है। आपका जो PAN card है पाँच से छः दिनों के अंदर जनरेट हो जाता है, जिसके बाद में आपको एसएमएस के माध्यम से नोटिफिकेशन आ जाता है और आपका जो पैन है उसकी एक डिजिटल कॉपी आपके ईमेल पर सेंड कर दी जाती है, जिसको आप कहीं पर भी यूज कर सकते हो, लगा सकते हो। बाकी आपका जो फिजिकल PAN card है 10 से 15 दिनों के अंदर आपके घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से आ जाता है। बाकी अगर आपको किसी भी तरीके की परेशानी होती है या फिर PAN card आपके घर के पते पर नहीं आता जो टाइम शेड्यूल दिया गया है, तो इसके लिए इनकी वेबसाइट पर एक ट्रैक PAN card का जो ऑप्शन है वो दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपना जो PAN card है उसका जो स्टेटस है वो जान सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पर PAN card का जो स्टेटस है वो जानना चाहते हैं, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर पैन का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद में PAN card का जो रेफरेंस नंबर आपको दिया गया था जो कि फॉर्म पर पीडीएफ फॉर्म पर प्रिंट था, वो यहाँ पर इंटर करना है और सबमिट की टैब पे क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि आपका जो PAN card है उसका जो करंट स्टेटस होगा वो आपको जानने को मिल जाएगा। जैसे कि हमारा जो PAN card है आप देखोगे कि वो जनरेट हो चुका है, यहाँ पर पैन नंबर देखने को मिल जाता है। इसी के साथ में एयरवे बिल नंबर यानी कि जो स्पीड पोस्ट के माध्यम से, पोस्ट के माध्यम से हमारा जो PAN card है घर के पते पर सेंड किया गया है उसका भी ट्रैकिंग नंबर यहाँ पर दिया गया है। बाकी ईमेल अगर आप चेक करोगे तो ईमेल पर आपको कुछ इस तरीके का पीडीएफ में PAN card मिल जाता है, जिसको भी आप यहाँ पर अपनी जो डीओबी है इंटर करके ओपन करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपके जो PAN card का लेटर है वो आपको देखने को मिल जाता है। अब ये जो PAN card है इसको भी कहीं पर भी अगर आपका कोई काम रुक रहा है तो इसको लगा करके अपना जो काम है वो कर सकते हो। इस तरीके से आप अपना जो PAN card है वो घर बैठे ही खुद से बना सकते हो। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर करना। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। और हम मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।